नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के प्रवासी श्रमिकों का होता है शोषण, रोकने के लिए मजबूत तंत्र आवश्यक। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने झारखंड के प्रवासी श्रमिकों के शोषण को लेकर चिंता जताई है। उन्होंने कहा है कि इस पर रोक लगाने के लिए एक मजबूत तंत्र स्थापित करने की आवश्यकता है। इसे लेकर वे जल्द ही अन्य राज्यों के साथ आवश्यक चर्चा करेंगे। सीएम ने कहा, केंद्र सरकार की कई एजेंसियां विकास परियोजनाओं के लिए काम पर रखने के बाद श्रमिकों के अधिकारों की रक्षा करने में विफल रही है। मीडिया से उन्होंने कहा, श्रमिकों की दुर्दशा देखकर दुख होता है। श्रमिकों को उनके वैध बकाया से वंचित किया जाता है, जबकि उन्हें एनटीपीसी और बीआरओ जैसे संगठनों द्वारा ठेकेदारों या बिचौलियों के जरिए काम पर रखा जाता है। विशेष विमान से रांची लाए जाएंगे शिक्षा मंत्री। चेन्नई के एमजीएम अस्पताल में इलाजरत झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो पूरी तरह स्वस्थ हो चुके हैं। बता दें, उन्हें सोमवार को चेन्नई से रांची लाने की तैयारी पूरी कर ली गई है। उनको लाने के लिए एक चार्टर प्लेन भी तय कर लिया गया है। प्लेन सोमवार की सुबह नौ बजे चेन्नई के लिए उड़ान भरेगा। बता दें, मंत्री को लाने रिम्स क्रिटिकल केयर विभाग अध्यक्ष डॉक्टर पी के भट्टाचार्य और मेडिसिन विभाग के डॉक्टर अजीत डुगडुग भी जाएंगे। जैक बोर्ड मैट्रिक इंटर में आए नंबर से खुश नहीं छात्र दे सकेंगे परीक्षा, फेल होने पर कंपार्टमेंटल का भी मौका। झारखंड एकेडमिक काउंसिल की मैट्रिक और इंटर की परीक्षा में पास करने के बावजूद छात्र छात्रा अगर अपने नंबर से खुश नहीं हैं तो उनके लिए परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। वहीं जो छात्र छात्रा परीक्षा में पास नहीं कर पाते हैं उनके लिए अलग से कंपार्टमेंटल परीक्षा होगी। बता दें, जैक इसकी तैयारी कर रहा है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की स्वीकृति के बाद जैक की ओर से जारी होने वाले गाइडलाइन में इनके प्रावधान किए जा रहे हैं। बता दें, नौवीं के आधार पर मैट्रिक और ग्यारहवीं के आधार पर इंटर का रिजल्ट तैयार होना है। कोरोना के शिकार लोगों के सम्मान में आज ग्यारह बजे दो मिनट का मौन। मुख्यमंत्री। कोरोना वायरस ने जिन लोगों को हमसे छीन लिया है उन्हें मिलकर श्रद्धांजलि देनी है। बता दें, सोमवार ग्यारह जून को पूरे राज्य में सर्वधर्म प्रार्थना का आयोजन किया है। इसमें दिवंगतों की आत्मा की शांति और कोरोना से बीमार हुए लोगों के शीघ्र स्वास्थ्य की कामना की जाएगी। बता दें, आज दिन के ग्यारह बजे पूरे राज्य में दो मिनट का मौन रखकर उन लोगों को श्रद्धांजलि दी जाएगी जिनका कोरोना के कारण निधन हो गया। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू और राज्य के सभी बड़ी हस्तियों ने लोगों से अपील किया है कि वे मिलकर प्रार्थना करें और दो मिनट का मौन रखें।
वैक्सीन लेने के बाद शरीर में चिपकने लगे चम्मच और सिक्के। कोविड वैक्सीन लेने के बाद शरीर दर्द होना और हल्का बुखार आना तो आम बात है, लेकिन हजारीबाग के कटकमसांडी प्रखंड के अलगडीहा गांव से अजीबोगरीब मामला सामने आया है। बता दें, अलगडीहा के निवासी ताहिर हुसैन ने यह दावा किया है कि वैक्सीन की पहली डोज लेने के बाद उनका शरीर मैग्नेटिक हो गया है। उनके शरीर में चम्मच और सिक्के चिपकने लगे हैं। बता दें, ताहिर ने बताया कि उन्होंने बीते शनिवार को वैक्सीन की पहली डोज ली थी। इसके बाद से उनके शरीर में चम्मच और सिक्के चिपकने लगे हैं। रांची में पुलिसकर्मियों की बियर पार्टी का वीडियो वायरल। रांची में पुलिसकर्मियों की बियर पार्टी की एक वीडियो वायरल हुआ है। इसमें पीसीआर 10 के पुलिसकर्मी रॉक गार्डन को बंद करवाने के बाद वहां जाम छलका रही थी। बता दें, वीडियो सामने आने के बाद रांची के एसएसपी ने जांच का आदेश दिया है। घटना रांची के कांके स्थित रॉक गार्डन की है। बता दें, रांची में संपूर्ण लॉकडाउन की धज्जियां पुलिसकर्मियों ने ही उड़ाई। रविवार को पूरे राज्य में लागू पूर्ण लॉकडाउन के दौरान पुलिसकर्मियों ने ड्यूटी छोड़ बियर पार्टी की। कोरोना मृतक के परिवारों के उत्थान के लिए नीति बनाएगी सरकार। झारखंड सरकार कोरोना संक्रमण से मृत लोगों के परिवारों का सामाजिक आर्थिक सर्वेक्षण कराएगी ताकि मृत व्यक्तियों के परिवारों के जरूरतमंद सदस्यों को आवश्यक सामाजिक सुरक्षा तथा आर्थिक सहायता पहुंचाई जा सके। इसके तहत कोरोना की दूसरी लहर में मृत हुए उनचालीस सौ तिरासी लोगों के परिवारों के संबंध में पूरी जानकारी जुटाई जाएगी। बाकायदा सामाजिक आर्थिक सर्वेक्षण के लिए एक्सपर्ट कमेटी से प्रारूप तैयार कराया गया है। बता दें, राज्य सरकार के निर्देश पर स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने सामाजिक आर्थिक सर्वेक्षण को लेकर सभी उपायुक्तों को आदेश जारी कर दिया है। राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार के लिए ऑनलाइन करें आवेदन। शिक्षा के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए प्रतिवर्ष सरकारी व मान्यता प्राप्त निजी विद्यालयों को नेशनल अवार्ड टू टीचर्स से सम्मानित किया जाता है। इसके लिए शिक्षक 20 जून तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। झारखंड में अब तक महामारी घोषित नहीं हुआ ब्लैक फंगस। राज्य में ब्लैक फंगस के 126 मरीज मिल चुके हैं। इसमें से 78 मरीजों में जहां ब्लैक फंगस की पुष्टि हो चुकी है, वहीं 48 मरीज संदिग्ध हैं। बता दें, सूबे में इस बीमारी से 20 मरीजों की मौत हो चुकी है, जबकि 15 मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। धीरे धीरे राज्य में ब्लैक फंगस का प्रसार 18 जिलों तक हो चुका है। इसके बावजूद राज्य में इसे महामारी घोषित अभी तक नहीं किया जा सका है। झारखंड में एक सौ चौवन नए मरीज मिले हैं, जो रांची से सत्रह, पूर्वी सिंहभूम बत्तीस, हजारीबाग उन्नीस, बोकारो सात, धनबाद चार, रामगढ़ तीन, पश्चिमी सिंहभूम से आठ, कोडरमा आठ, पलामू तीन, देवघर तीन, गुमला सात, गिरिडीह पाँच, खूंटी छः, लातेहार सात, सरायकेला तीन, सिमडेगा बारह, गढ़वा एक, लोहरदगा से एक, चतरा से दो, गोड्डा से जीरो, जामताड़ा से दो, साहेबगंज से तीन, दुमका से एक, पाकुड़ से जीरो मरीज मिले हैं।
बता दें, झारखंड में कुल मौत की संख्या पाँच हज़ार चौरासी है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या तैंतीस सौ पंचानवे है। भारत में अड़सठ हज़ार तीन सौ बत्तीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या तीन लाख चौहत्तर हज़ार दो सौ सतासी है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या नौ लाख बहत्तर हज़ार पाँच सौ सतहत्तर है। गाँवों में कोवैक्सीन और कोविशील्ड को लेकर फैली भ्रांतियाँ। गाँवों में वैक्सीन को लेकर अब नई भ्रांतियाँ फैल रही है। बता दें, ग्रामीण कोविशील्ड वैक्सीन लगाने से इनकार कर रहे हैं, वे कोवैक्सीन ही लगाना चाह रहे हैं। इस बात की जानकारी अधिकारियों को तब मिली जब वे ग्रामीण इलाकों में लोगों को टीका के प्रति जागरूक करने पहुंचे। ग्रामीण कह रहे हैं कि कोवैक्सीन ज़्यादा कारगर है। इस वैक्सीन को अधिकारियों और वीआईपी को लगाने के लिए सुरक्षित रखा गया है, इसलिए इसकी कमी हो गई है। कोविशील्ड कारगर नहीं है, इसलिए लोग इसे नहीं लगा रहे हैं। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार मानसून सक्रिय हो गया है। बता दें, राजधानी रांची सहित राज्य के अधिकतर हिस्सों में रविवार सुबह से रुक रुक कर बारिश हो रही है। तापमान में गिरावट के साथ लोगों को गर्मी से राहत भी मिली है। बता दें, शनिवार को मानसून राज्य के उत्तर पूर्वी जिले में प्रवेश किया था। मौसम विभाग के अनुसार राज्य में सबसे पहले मानसून ने धनबाद में दस्तक दी है। रांची मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने रविवार को बताया कि अगले 24 घंटे में राज्य में मानसून पूर्ण रूप से सक्रिय हो जाएगा। इसके कारण राज्य के लगभग सभी जिलों में भारी बारिश होने की संभावना है। झारखंड के छह जिलों में आज ब्लड कंपोनेंट सेपरेशन का शिलान्यास करेंगे मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन 14 जून को विश्व रक्तदान दिवस के अवसर पर राज्य के छह जिलों में ब्लड कंपोनेंट सेपरेशन इकाइयों का शिलान्यास करेंगे। बता दें, रांची, गुमला, पलामू, धनबाद, गिरिडीह एवं पूर्वी सिंहभूम में अधिष्ठापित किए जाने वाले ब्लड सेपरेशन इकाई के शिलापट का अनावरण किया जाएगा। स्वास्थ्य, शिक्षा एवं परिवार कल्याण मंत्रालय झारखंड सरकार की ओर से आयोजित एवं झारखंड राज्य एड्स कंट्रोल सोसाइटी के सौजन्य से राज्य के छह जिलों में ब्लड कंपोनेंट सेपरेशन इकाइयों का वर्चुअल शिलान्यास कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। झारखंड आंदोलनकारियों की याद में मेमोरियल पार्क निर्माण कराने की मांग। कांग्रेस विधायक बंधु तिर्की ने रविवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखकर झारखंड आंदोलनकारियों के स्मरण में मेमोरियल पार्क निर्माण कराए जाने की मांग की है। तिर्की ने पत्र में कहा है कि एक लंबे संघर्ष के बाद झारखंड अलग राज्य का सपना साकार हुआ। दिसोम गुरु शिबू सोरेन के अथक परिश्रम, बलिदान एवं संघर्षों को भी भुलाया नहीं जा सकता। बिना रजिस्ट्रेशन कराए मिलेगा कोवैक्सीन का दूसरा डोज, पलामू उपायुक्त। पलामू उपायुक्त शशि रंजन ने रविवार को बताया कि जिले में शत प्रतिशत टीकाकरण कराने को लेकर अभियान जारी है। उन्होंने बताया कि वैक्सीन का दूसरा डोज देने की प्रक्रिया को और सुलभ बनाते हुए रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया खत्म कर दी गई है।
उपायुक्त ने बताया कि 18 से 44 आयु वर्ग के जिन लोगों को शहर के मेदिनी राय मेडिकल कॉलेज अस्पताल के अलावा सदर प्रखंड का पुराना कार्यालय भवन, बैरिया स्थित सदर प्रखंड कार्यालय परिसर, सुधना अघोर आश्रम रोड स्थित प्राथमिक विद्यालय, रांची रोड रेडमा स्थित पंचायत भवन में कैंप लगाकर कोवैक्सीन दिया गया था, जिसमें ऐसे कई लोग हैं जिनका कोवैक्सीन का दूसरा डोज लेना का समय आ गया है। लॉकडाउन उल्लंघन मामले में दो लाख वसूला गया। झारखंड में कोरोना के संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए झारखंड सरकार की ओर से स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह पर सख्ती बरती जा रही है। लॉकडाउन के तहत सरकार की ओर से सख्ती बरतते हुए अड़तीस घंटे का लॉकडाउन लगाया गया है। लॉकडाउन शनिवार शाम चार बजे से सोमवार सुबह तक लगाया गया था। बता दें, झारखंड पुलिस सरकार के निर्देशों का पालन कराने के लिए सड़कों पर रविवार को अभियान चलाया। इस क्रम में राज्य के आठ सौ इकसठ स्थानों पर पुलिस ने जाँच अभियान चलाया। जाँच के क्रम में एक सौ अट्ठासी लोगों ने सरकार की ओर से जारी निर्देशों का उल्लंघन किया। साथ ही सार्वजनिक स्थान पर बिना मास्क पहने दो हज़ार चौरासी लोगों की जाँच की गई। राज्य भर में शिविर लगाकर एक हज़ार यूनिट रक्त एकत्र होगा। झारखंड प्रांतीय युवा मंच की ओर से विश्व रक्तदाता दिवस पर सोमवार को राज्य भर में शिविर लगाकर एक हज़ार यूनिट रक्त एकत्र किया जाएगा। संगठन की ओर से इस मौके पर रांची के अलावा जमशेदपुर, धनबाद, दुमका, डाल्टनगंज, लातेहार में स्वैच्छिक रक्तदान के लिए जागरूकता अभियान चलाया जाएगा। बता दें, प्रांतीय अध्यक्ष नंदलाल अग्रवाल ने कहा कि झारखंड में कार्यरत शाखा में से तैंतीस की ओर से शिविर का आयोजन होगा। जरूरतमंद बच्चों के लिए प्रतीक्षा ने शुरू की सुरेंद्र आशा छात्रवृत्ति। जरूरतमंद बच्चों की शिक्षा पर काम कर रही संस्था प्रतीक्षा ने रविवार को सुरेंद्र आशा छात्रवृत्ति का शुभारंभ किया। यह छात्रवृत्ति रांची में रह रहे गरीब परिवारों के बच्चों की मदद के लिए शुरू की गई है। इसी वर्ष सरस्वती पूजा के अवसर पर जेपीएससी अध्यक्ष अमिताभ चौधरी ने संस्था को यह छात्रवृत्ति को शुरू करने के लिए 40 लाख की धनराशि सहायता के रूप में दान की थी। ग्रामीणों के बीच जन जागरूकता अभियान चलाएगी कांग्रेस। झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने ग्रामीण क्षेत्रों में कोरोना संक्रमण की स्थिति, बचाव, वैक्सीनेशन को लेकर भ्रम और अफवाह के लिए ग्रामीणों के बीच राज्यव्यापी जन जागरूकता अभियान चलाएगी। इस दौरान ग्रामीण क्षेत्रों में स्वास्थ्य की स्थिति और अन्य समस्याओं को लेकर सर्वे कर पार्टी की ओर से विस्तृत रिपोर्ट सरकार को सौंपी जाएगी। निजी विद्यालय झारखंड अभिभावक महासंघ की ओर से वेबिनार का आयोजन किया गया। बता दें, बोकारो जिला अध्यक्ष नीरज पटेल ने कहा कि राज्य सरकार की ओर से कोरोना काल में विद्यार्थियों से केवल ट्यूशन फीस वसूल करने, किसी भी परिस्थितियों में ऑनलाइन कक्षा से बच्चों का नाम नहीं हटाने आदि को लेकर गाइडलाइन जारी किया गया था, लेकिन कुछ निजी विद्यालय सरकार के गाइडलाइन की अनदेखी कर रहे हैं। फीस के लिए अभिभावकों पर दबाव बनाया जा रहा है। ट्यूशन फीस जमा नहीं करने पर ऑनलाइन कक्षा से बच्चों का नाम हटाया जा रहा है। निजी विद्यालय ट्यूशन फीस के साथ अन्य शुल्क भी वसूल कर रहे हैं।
जिला संरक्षक राकेश मधु ने कहा कि जिला शिक्षा पदाधिकारी ने सभी निजी विद्यालयों को सत्र 21-22 के लिए पाठ्य पुस्तकों पर बदलाव नहीं करने का भी निर्देश दिया था।